हाय फ्रेंड्स, इस वीडियो में बात करेंगे फुटबॉल वर्ल्ड कप मैच के बारे में और ये मैच खेला जाएगा ब्राज़ील और साउथ कोरिया के बीच में। तो दोनों टीम में से आज के मैच में कौन सी टीम एक स्ट्रॉन्ग टीम है और कौन सी टीम एक वीक टीम है, इस टॉपिक पर डिटेल्स में चर्चा करेंगे। और ये टॉपिक भी काफ़ी इंटरेस्टिंग है कि कौन सी टीम इस मैच को विन करेगी और कितना गोल स्कोर करेगी और किन ग्यारह प्लेयर्स को टीम में लेकर चलना है और किस प्लेयर को कैप्टन और किस प्लेयर को वाइस कैप्टन बनाना है। ये सभी जानकारी आपको इसी वीडियो में कंप्लीट दी जाएंगी, बस आप वीडियो को ध्यान से देखना। तो चलिए अब हम सबसे पहले इन दोनों टीम की फीफा वर्ल्ड रैंकिंग पर नज़र डालते हैं। तो guys Brazil FIFA world ranking में फिलहाल के टाइम पर फर्स्ट पोजीशन पर है। वहीं पर बात करें south Korea FIFA world ranking में ट्वेंटी एट्थ पोजीशन पर है। तो गाइस इन दोनों टीमों की जो पोजीशन है उसमें भी काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस देखने को मिलता है। तो गाइस अब बात आती है कि इन दोनों टीम में से हम किस टीम को अपनी ड्रीम इलेवन टीम के लिए एक फेवरेट टीम मान चलें। तो गाइस मैं फिलहाल के लिए ब्राज़ील को ही एक फेवरेट टीम मान के चलता हूँ। क्यों? क्योंकि ये फीफा कप में top of the best team है फिलहाल के टाइम पर, अटैक भी काफ़ी शानदार है और डिफेंसिव भी परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा कर लेती है। तो इसीलिए मैं ब्राज़ील को एक फेवरेट टीम मान के चलता हूं। लेकिन हम बात करेंगे जब ये दोनों टीम आपस में हेड टू हेड मैचेस खेलती है तो किस तरह का परफॉर्मेंस इन दोनों टीम की ओर से देखने को मिलता है। तो गाइज इन दोनों टीम के बीच में लास्ट तीन हेड टू हेड मैच हुए हैं और तीन के तीन मैच ब्राज़ील ने इस टीम के सामने विन करे हैं। अटैकिंग वाइज पर मैच में 3.3 गोल पर मैच स्कोर किया, डिफेंस से 0.3 गोल पर मैच स्कोर कंसीड किया। तो कहना का मतलब जब भी ब्राज़ील इस टीम के सामने मैच खेली है मैच को विन ही की है और प्रत्येक मैच में कम से कम तो इस टीम के सामने दो और कभी कभी तो तीन या उससे भी अधिक गोल तक स्कोर किया है। और डिफेंस से पिछले तीन मैच में सिर्फ एक ही गोल कंसीड किया। तो यहाँ से पता चलता है कि हेड टू हेड मैचेस में भी ब्राज़ील का ही परफॉर्मेंस काफ़ी मजबूत है, अटैक से भी और डिफेंस से भी। अब हम बात करें जो पिछला मैच रिसेंटली इन दोनों टीम के बीच में हेड टू हेड मैच हुआ, उस मैच को ब्राज़ील ने इसी टीम के सामने फाइव वन से मैच को विन किया है। पाँच गोल स्कोर किए लेकिन डिफेंस से एक गोल कंसीड किया और उससे पिछले दो मैच इस टीम के सामने वन साइडेड विन किए हैं। दोनों मैच में गोल स्कोर भी किए लेकिन डिफेंस से गोल तक कंसीड नहीं किया। तो हेड टू हेड में ब्राज़ील का ही परफॉर्मेंस काफ़ी मजबूत देखने को मिलता है, अटैक से भी और डिफेंस से भी। अब हम बात करते हैं इन दोनों टीम का जो करंट फॉर्म है उसका अकॉर्डिंग जो फिलहाल टाइम जो परफॉर्मेंस है हम एक बार उस पर भी नज़र डालते हैं। तो गाइस ब्राज़ील करंटली छः मैच खेल चुके हैं, जिनमें से इस टीम ने पाँच मैच विन करे हैं, सिर्फ एक मैच लॉस किया है। अटैक से टू गोल पर मैच स्कोर किया, डिफेंस से zero point three goal पर मैच स्कोर कंसीड किया। तो फिलहाल टाइम पर अगर इस टीम का करंट फॉर्म देखा जाए वो भी काफ़ी मजबूत है, अटैक से भी और डिफेंस से भी, और अधिकतर मैचेस विन कर लेती है। अब हम बात करें जो पिछला मैच ब्राज़ील कैमरून के सामने वन जीरो से मैच को लॉस कर गई, उस मैच में ही इस टीम ने एक भी गोल स्कोर नहीं किया बल्कि डिफेंस गोल कंसीड किया। और उससे पिछले जितने भी मैच इस टीम ने खेले सारे के सारे मैचेस में इस टीम ने जीत हासिल की है और प्रत्येक मैच में गोल स्कोर भी किया है लेकिन डिफेंस गोल तक कंसीड नहीं किया। तो यहाँ से पता चलता है कि इस टीम का अटैक और डिफेंस कितना मजबूत देखने को मिलता है। तो इसीलिए मैं ब्राज़ील को एक फेवरेट टीम मान के चलता हूँ। अब हम बात करते हैं साउथ कोरिया का जो करंट फॉर्म है उसका अकॉर्डिंग जो फिलहाल टाइम जो परफॉर्मेंस है हम एक बार उस पर भी नज़र डालते हैं। तो गाइस साउथ कोरिया करंटली छः मैच खेल चुकी है, जिनमें से इस टीम ने तीन मैच विन करे हैं, दो मैच ड्रॉ खेले, सिर्फ एक मैच लॉस किया है। अटैक से 1.3 गोल पर मैच स्कोर किया, डिफेंस से वन गोल पर मैच स्कोर कंसीड किया। तो फिलहाल टाइम पर अगर इस टीम का करंट फॉर्म देखा जाए तो वो फिफ्टी फिफ्टी नजर आता है, अटैक से लेकर डिफेंस तक और मैच को विन करने से लेकर मैच को ड्रॉ और लॉस करने तक। अब हम बात करें जो पिछला मैच साउथ कोरिया पोर्टुगल के सामने टू वन से मैच को विन कर गई, दो गोल इस टीम ने स्कोर किया लेकिन डिफेंस से एक गोल कंसीड किया और घाना के सामने टीम थ्री टू से मैच को लॉस कर गई। इस टीम ने दो गोल उस मैच में भी किया लेकिन डिफेंस से तीन गोल कंसीड किए और उरुग्वे के सामने ये टीम डिफेंसिव ड्रॉ मैच को ड्रॉ खेल गई। और उससे पिछले दो मैच आइसलैंड और कैमरून के सामने टीम वन जीरो से मैच को विन की है। दोनों मैच में इस टीम ने गोल स्कोर किया लेकिन डिफेंस से उन मैचेस में गोल कंसीड नहीं किया। और एक मैच कोस्टा रिका के सामने अटैकिंग ड्रॉ खेली, दो गोल स्कोर किए और डिफेंस से भी दो ही गोल कंसीड किए। तो फिलहाल टाइम पर अगर इस टीम का करंट फॉर्म देखा जाए तो अटैक तो काफ़ी जवाब लाजवाब है लेकिन डिफेंस थोड़ा सा कमज़ोर देखने को मिलता है। तो फाइनली गाइज अब बात आती है कि अब इस मैच का स्कोर लाइन प्रेडिक्शन क्या होनी चाहिए। तो गाइज सबसे पहले हमने इन दोनों टीम की फीफा वर्ल्ड रैंकिंग पर नज़र डाली, फिर हमने इन दोनों टीम के हेड टू हेड मैचेस पर नज़र डाली, फिर हमने इन दोनों टीम के करंट फॉर्म पर भी नज़र डाली। अगर हम इन तीनों फॉर्मेट को एक साथ कंपेयर कर ले कि कौन सी टीम का बेहतर परफॉर्मेंस रहा इन तीनों फॉर्मेट में, तो गाइज फीफा रैंक के अनुसार Brazil top of the best team है फीफा की और साउथ कोरिया की जो पोजीशन है वो काफ़ी डाउन है as compare to Brazil. Head to head का अकॉर्डिंग देखा जाए तो ब्राज़ील का जो परफॉर्मेंस इस टीम के सामने वो काफ़ी मजबूत है, अटैक से भी और डिफेंस से भी। और साउथ कोरिया ने इस टीम के सामने मैच अधिकतर लॉस ही किए हैं। और करंट फॉर्म का अकॉर्डिंग देखा जाए तो ब्राज़ील का जो परफॉर्मेंस है अटैक और डिफेंस तो काफ़ी मजबूत है और मैच को विन भी कर लेती है। और साउथ कोरिया की जो परफॉर्मेंस है रिसेंटली अटैकिंग वाइज तो अच्छा है लेकिन डिफेंस कहीं ना कहीं गोल कंसीड कर देता है। तो इन तीनों फॉर्मेट में आपको ब्राज़ील ही एक फेवरेट टीम देखने को मिलेगी, तो इसीलिए मैं ब्राज़ील को एक फेवरेट टीम मान के चलता हूं। तो फाइनल गाइज अब बात आती है कि अब इस मैच का स्कोर लाइन प्रेडिक्शन क्या होनी चाहिए, मतलब इस मैच में कितने गोल होने चाहिए और इस मैच को कौन सी टीम विन करनी चाहिए। तो गाइज मुझे लगता है कि कम से कम इस मैच में ब्राज़ील तीन गोल आज भी स्कोर कर देगी और इस टीम के सामने डिफेंस आज गोल कंसीड नहीं करेगी। तो इसलिए मैंने अपना इस मैच का स्कोर लाइन प्रेडिक्शन रखता रखा है थ्री जीरो और थ्री जीरो का प्रेडिक्शन के अनुसार ही हम अपनी ड्रीम इलेवन टीम क्रिएट करेंगे ड्रीम इलेवन पर। उससे पहले हम बात करेंगे इन दोनों टीम के प्लेयर्स के बारे में कि कौन से प्लेयर ने कितना गोल और कितना असिस्ट किए हैं, क्योंकि अभी तक हमने इस वीडियो में बात की है कि इस मैच को कौन सी टीम विन करेगी और कितना गोल स्कोर करेगी, लेकिन इस मैच में कौन किन किन प्लेयर्स को हम टीम में लेकर चलेंगे उन सब के बारे में आपको डिटेल्स में इन्फॉर्मेशन देंगे। बस आप वीडियो को ध्यान से देखना। और हाँ दोस्त, अगर आप चैनल पर नए हो और आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप इसी तरह की इन्फॉर्मेशन के लिए आप हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो। वीडियो पसंद आए तो एक लाइक का भी बटन है, आप उस लाइक के बटन को भी क्लिक कर सकते हो। बात करते हैं सीधे मुद्दे की, प्लेयर वाइज की कौन से प्लेयर ने कितने गोल और कितने असिस्ट किए। तो हम सबसे पहले नज़र डालते हैं ब्राज़ील के प्लेयर्स पर, फिर हम नज़र डालते हैं साउथ कोरिया के जो प्लेयर्स उनके बारे में कि कौन से प्लेयर ने कितने गोल और कितना असिस्ट किए हैं। तो नज़र डालते हैं सबसे पहले ब्राज़ील के प्लेयर्स पर। तो गाइस ब्राज़ील की तरफ से इसी फीफा कप में तीन गोल आए हैं, एक रिचार्लिसन ने किया है और एक गोल काश्मीरों ने किया है। और दोनों प्लेयर्स काफ़ी बेहतरीन हैं और दोनों प्लेयर्स को आप अपनी टीम में आज भी लेकर चलना, क्योंकि दोनों प्लेयर्स बिना गोल के भी पॉइंट दे जाते हैं। और बाकी जिन प्लेयर्स का आपको रिकॉर्ड नहीं दिख रहा कोई बात नहीं, हम जब ड्रीम इलेवन की टीम बनाएंगे ना तब आपको मैं हर एक प्लेयर्स के बारे में डिटेल्स में इन्फॉर्मेशन दूंगा। ओके, अब हम बात करते हैं इस टीम तरफ से कौन से प्लेयर है जिन्होंने असिस्ट प्रोवाइड किए हैं, तो नज़र डालते हैं हम असिस्ट वाले प्लेयर्स पर भी। तो गाइस असिस्ट में देखा जाए तो यहाँ से रोड्रिगो जिसने एक असिस्ट निकाला, विनीसियस जूनियर जिसने एक असिस्ट निकाला, और ये दोनों भी काफ़ी बेहतरीन प्लेयर्स हैं, लेकिन फर्स्ट चॉइस आपकी विनीसियस होनी चाहिए और ये मैच में खेलेगा और नब्बे मिनट भी कंप्लीट खेलेगा, तो आप इन्हें लेकर जरूर चलें। ओके, तो अब बात आती है जो सेकंड टीम है उसके जो प्लेयर्स हैं उनके बारे में कौन से प्लेयर ने कितना गोल और कितना असिस्ट किए, तो हम नज़र डालते हैं साउथ कोरिया के प्लेयर्स के बारे में। तो गाइस साउथ कोरिया की तरफ से इसी फीफा कप में चार गोल आए हैं। चो क्योंग श्योंग ने दो गोल स्कोर किए हैं और यहाँ से किम यंग गवोन ने एक गोल स्कोर किया, ही चान हवंग ने एक गोल स्कोर किया। देखो यहाँ से किम यंग गवोंग ने तो प्रीवियस मैच में ही गोल किया था और ये अच्छा प्लेयर है, और मैंने आपके लिए प्रीवियस मैच में बोला था कि ये डिफेंसिव पॉइंट भी अच्छा खासा दे जाता है। ही चैन हवंग जो कि ये बुंदेसलीगा या ला लीगा टू में खेलता है और वहाँ पर इसका जो परफॉर्मेंस है वो काफ़ी अच्छा रहा है क्लब लेवल पर। चो ये चोकियो सियोंग ये क्लब लेवल में साउथ कोरिया में ही खेलता है, तो इतना मैं इसको ज़्यादा सजेस्ट नहीं करूँगा, लेकिन करंट फॉर्म अच्छा है तो एक दो ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो, स्मॉल लीग में मैं ज़्यादा सजेस्ट नहीं करूँगा। ओके, तो अब बात आती है इस टीम तरफ से कौन से प्लेयर जिन्होंने असिस्ट प्रोवाइड किए, तो हम नज़र डालते हैं असिस्ट वाले प्लेयर्स पर भी। तो गाइस असिस्ट में देखा जाए तो ह्योंग मिन शन जो कि इस टीम तरफ से एक मोस्ट इंपॉर्टेंट प्लेयर है और एक क्लास प्लेयर है, तो इनको लेकर चलना। प्रीवियस मैच में ही इसका एक असिस्ट आया था। और यहाँ से जिन शू किम जो कि ये भी आपको डिफेंडर देखने को मिलेगा, और कैंग इनली ये भी आपको एज ए काफ़ी एक्सपीरियंस देखने को मिलेगा और अच्छा प्लेयर है। आप इन्हें एक हल्की टीम के सामने तो ट्राई कर सकते हैं, लेकिन ग्रैंड लीग में ही ट्राई करना, वरना स्मॉल लीग में ड्रॉप करना। तो एक ही चॉइस आपकी टीम में होनी चाहिए, वो है शन, उनको आप पिक कर लेना। ओके, तो अब बात आती है इस मैच की स्कोर लाइन में रखा है ब्राज़ील की तरफ से तीन गोल और जीरो गोल साउथ कोरिया की तरफ से, और जी थ्री जीरो का प्रेडिक्शन के अनुसार ही हम अपनी ड्रीम इलेवन टीम क्रिएट करेंगे ड्रीम इलेवन पर। उससे पहले हम बात करते हैं सीधे मुद्दे की प्लेयर वाइज कि कौन से प्लेयर ने इस मैच में ट्राई करना है, किस किस, किस प्लेयर को कैप्टन वाइस कैप्टन देना है। तो चलिए देखते हैं टीम को। तो गाइस सबसे पहले हम बात करें गोल कीपरिंग सेक्शन से। उससे पहले मैं आपके लिए एक चीज़ क्लियर कर दूं कि इस मैच में एक स्ट्रॉन्ग टीम है ब्राज़ील, और ब्राज़ील का हम अपनी टीम में सात प्लेयर पिक कर चलेंगे, और साउथ कोरिया सिर्फ एक हल्की टीम है और इस, इस टीम हल्की के सिर्फ चार ही प्लेयर को ट्राई करेंगे और सात और चार का कॉम्बिनेशन ट्राई करेंगे और ग्यारह प्लेयर्स को जगह देंगे विद कैप्टन और वाइस कैप्टन साथ। अब वो कौन से ग्यारह प्लेयर्स रहेंगे और किस प्लेयर को कैप्टन वाइस कैप्टन देना, वो सारी जानकारी आपको इसी वीडियो में कंप्लीट दी जाएंगी। गोलकीपर आपको एक वीक टीम का ही ट्राई करना चाहिए। अब हम यहाँ से कोरिया के ही गोलकीपर को पिक करेंगे, इसीलिए बात करें डिफेंडर सेक्शन से। देखो मेरी फर्स्ट चॉइस रहेगी मार्क्यूनेस जो कि एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है और डिफेंसिव वर्क काफ़ी अच्छा कर लेता है, तो इनको पिक करना इंपॉर्टेंट है। यहाँ से सैंड्रो है, अलेक्सेंड्रो, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट प्लेयर है, इनको भी लेना सही रहेगा। किम जिन शो जो कि डिफेंसिव पॉइंट दे जाता है, इंटरसेप्शन टैकल कर लेता है। थियागो सिल्वा सेंटर पे के चांसेस बहुत कम रहते हैं, हेडर में ही गोल आता है, वरना डिफेंसिव पॉइंट इतना ज़्यादा रहता नहीं है।
लेकिन मिलिताओ अगर खेलता है तो हमारी टीम में होना ही चाहिए, कोई भी कंडीशन हो, लेकिन ड्रॉप इसको हम नहीं कर सकते, तो ये मेरी टीम में होनी ही चाहिए। बाकी यहाँ से किम जिन शो को भी पिक कर लेते हैं। बाकी जो ऑप्शन बचते हैं, देखो प्रीवियस मैच में डानी अल्वाश खेला था और ये बहुत बड़ा प्लेयर है, बार्सिलोना के लिए खेल चुका, और मैं तो यही कहूँगा कि कम से कम पाँच छः ग्रैंड लीग में तो आप इन्हें कैप्टन बना सकते हो, क्योंकि इसके अंदर पोटेंशियल है असिस्ट करने की भी और डिफेंसिव वर्क करने की भी। ओके, तो बाकी जो ऑप्शन नीचे बचते हैं इनमें से मैं किसी को भी आपके लिए सजेस्ट नहीं करूंगा। अब हम बात करें मिडफील्ड सेक्शन में, जो मेरी फर्स्ट चॉइस रहेगी काश्मीरो, ये आपकी टीम में होना ही चाहिए। क्यों? क्योंकि ये 30 प्लस पॉइंट देने का क्षमता रखता है, बिना गोल के बिना असिस्ट के, ये पॉइंट इतना तो देगा ही देगा, गोल और असिस्ट का चांस बने रहते हैं, आप इन्हें ले सकते हो। ओके, नेमार का खेलने का चांस बहुत ही कम लग रहा है मुझे आज भी, क्योंकि प्रीवियस दो मैच तो खेला ही नहीं था, एक ही मैच में खेला था इस फीफा कप में, लेकिन फिर भी क्या पता खेल भी जाए। लेकिन राफिन्हा इस टीम तरफ से एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है, उस कंडीशन में हम इन दो को लेकर चलेंगे। और यहाँ से फिर हमारा नेक्स्ट ऑप्शन रहेगी बियोम, जो कि एक इंपॉर्टेंट प्लेयर डिफेंसिव पॉइंट अच्छा खासा दे जाता है। बाकी यहाँ से फ्रेड भी है, गैब्रियल मार्टिनेली है जो कि प्रीवियस मैच में हमने अपनी टीम में रखा भी था और इसने भी काफ़ी अच्छा पॉइंट दिए थे। और यहाँ से एंथोनी मैथियस, ये भी काफ़ी अच्छा प्लेयर है और जो कि ये भी पोटेंस रखता है गोल करने के। ओके, फिर यहाँ से फैबिन हो डिफेंसिव पॉइंट देगा, लुकास पकेटो है जो कि डिफेंसिव वर्क करेगा। बाकी एवर्टन है, ज़्यादा सजेस्ट नहीं करूँगा, लाइनअप का आने के बाद बाकी प्लेयर्स को हम ट्राई करेंगे, लेकिन अभी के लिए इन तीन प्लेयर को लेकर चलते हैं। बात करें सेंटर फॉरवर्ड, आपकी और मेरी पहली चॉइस होनी चाहिए रिचार्लिसन, जो कि एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है, विनीसियस जूनियर इंपॉर्टेंट प्लेयर है। अब यहाँ से सन को पिक करें या हम चो गिव शेंग को पिक करें जिसने दो गोल स्कोर किए हैं। अब वो आपके ऊपर डिपेंड है आप किसको पिक करते हो, लेकिन मैं सन को इसलिए सजेस्ट करूँगा क्योंकि 90 मिनट कंप्लीट खेलेगा, चांसेस बने रहते हैं गोल और असिस्ट आने के, तो I think Son is important. Vinicius Richarlison, ये टीम कंप्लीट होती है। बाकी जो ऑप्शन बचते हैं इनमें से मैं किसी को भी सजेस्ट नहीं करूँगा, आप इन्हें ड्रॉप ही कर रहे हैं। बात करें कैप्टनसी की, तो कैप्टन आपके सामने सिर्फ एक ही चॉइस रहनी चाहिए, वो है रिचार्लिसन, जो कि इस टीम की तरफ से एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है और चांसेस 99% इसी के हैं गोल आने के, तो इसलिए कैप्टन तो ये। अब वाइस कैप्टन का थोड़ा सजेशन है, देखो राफिन्हा है, काश्मीरो है, काश्मीरो बिना गोल के पॉइंट देगा, राफिन्हा गोल और असिस्ट का पॉइंट देगा, और विनीसियस जूनियर थोड़ा सा गोल पोटेंशियल हाई है। अब यहाँ से अगर डिफेंडिव डिफेंसिव जाना तो यहाँ से मुझे लगता है कि मिलिटाओ या मार्किनोस इन दो में से रख सकते हो, लेकिन मैं फिर भी चाहूँगा कि अभी काश्मीरो को पिक करें एज ए वाइस कैप्टन। तो टीम का प्रीव्यू ये है, लेकिन याद रहे दोस्त ये वीडियो का आधार पर टीम है। फाइनल टीम लाइनअप आने के बाद पोजीशन को देखते हुए कि कौन से प्लेयर 90 मिनट कंप्लीट खेलेगा और कौन से ऐसे प्लेयर है जो बिना गोल के भी डिफेंसिव पॉइंट अच्छा खासा दे जाएगा और किस प्लेयर की पोजीशन सबसे ज़्यादा गोल करने की है, उसके आधार पर फाइनल टीम आपको टेलीग्राम चैनल पर अपडेट कर दी जाएगी। टेलीग्राम चैनल का लिंक इसी वीडियो का टॉप के कमेंट में है और इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन में है, वहां से आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन भी कर सकते हो और वीडियो को लाइक भी कर सकते हो। और हाँ दोस्त, आप कैप्टन वाइस कैप्टन देखो, विनीसियस जूनियर आपके सामने ऑप्शन बेस्ट है, राफिना भी काफ़ी अच्छी चॉइस है, इनको भी बना सकते हो कैप्टन वाइस कैप्टन। लेकिन मुझे लगता है कि ये दोनों सेफ रहेंगे आज के मैच में, तो इनके साथ जाना सही रहेगा क्योंकि 90 मिनट तो कंप्लीट खेलेंगे। अगर मैच वन मैच 125 मिनट तक भी गया तो ये भी जब भी खेलते नजर आएंगे। तो आई थिंक बेस्ट ऑप्शन है कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए। सन भी अच्छा प्लेयर है, आप बना सकते हो। क्या लगता है कि अगर आपको कोरिया एक गोल करेगी इस मैच में तो सन का भी कहीं ना कहीं कंट्रीब्यूट हो सकता है उस गोल में, तो इसलिए आप इन्हें रख सकते हो। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको यहाँ तक पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो दोस्त एक बार चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और वीडियो पर नए हो तो वीडियो को लाइक भी करना। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, टेक केयर एंड बाय।